नरेन मोदी जी के तीन रम अस्त्र है, तीन हतियार है, पहला अस्त्र है ईवियम, पहला अस्त्र है ईवियम, दूसरा हतियार है धर्मांदता और तीसरा हतियार है ईडी, आईटी, सीबिया, ये नाई, लोगों के मन में एक ईवियम के बारे में जन्विश्वास कम होता जा रह है प्रदर्शन हो रहे हैं 28 राजनेतिक दल्वाने उनसे मिलने का समय मांगा 6 महिने में आनी चुनाव आयोग को 28 पॉलिटिकल पार्टी से मिलने का समय तक नहीं मिला हम ऐसे चुनाव आयोग पर कैसे भरोसा करेंगे नरेद मोदी जी इतने महान है कि 500 वर्षों बाद भगव को बापस लाएंगे अहाँ है वोलो है कि मानी सौफाती मौदे अभी विद्वान हमारे सुधानशु तरवेदी जी ने जो अपना भाशन दिया वो मूल रूप से उसी विचारधारा पर केंद्रित था जिस विचारधारा से वे आते हैं अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीती अपना कर इस देश पर राज किया और उनी से प्रेड़ना लेकर आज भारती जनता पार्टी और राष्टी स्विम से वक्संग इस देश में जिस प्रकार से फूट डालो और राज करो की बात कर रहे हैं उसी पर उनका पूरा भाशन केंद्रित था मैं तो उनसे इतना ही कहना चाहता हूँ उन्होंने 500 वर्षों बाद भगवान राम को उन्होंने स्थान दिलवाया 500 वर्षों बाद नरेद मोदी जी इतने महान है कि 500 वर्षों बाद भगवान राम को वो मंदिर में ले आए लेकिन लेकिन नीरव मोधी जैसे लाखों करोर रुपे लेकर भागे हुए लोगों को वापस नहीं ला पाई यह लोग कहां है वो लोग जो आपने वादा किया था कि काला धन वापस लाएंगे भगोड़ों को वापस लाएंगे बात वही है इन्होंने केवल अपने पहले हिंदु मुसल्वानों को बाटा अब भगवान राम के भक्तों को आप बाटते हैं ये मैं आपसे कह देता हूँ मैं आपसे कह देता हूँ सीट पर बैठ करना बोले अब मंदिर वही बनाएंगे मंदिर जहाँ बाबरी मस्जिद तोड़ी वहाँ नहीं बनाया वो जहाँ कॉंग्रेस पार्टी ने भूमि अधिकरत की थी और जहाँ शिलान नियास कराया था वहाँ मंदिर का निर्मान कराया इनका मंदिर वही बनाएंगे का कारण ये था कि जब तक मस्जिद नहीं तूटेगी तब तक इनका उद्देश पूरा नहीं होगा यही भारत जोड़ो यात्रा हमें हम लोगों ने नफरत छोड़ो भारत जोड़ो का संदेश लेकर राहूल गांदी याज यात्रा कर रहे हैं मानिर रवती मोदे हमेशा नरेंद मोदी जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास बाद में जोड़ा सबका विश्वास और अब कह रहे हैं सबका प्रयास मैं तो आप से इम्रोद करना चाहता हूँ हर पहलू पर मोदी जी विफल हुए है हाँ इन्होंने बहुत सारी सफलताओं का उलेक किया है लेकिन वो सारी योजनाएं जिन पर ये सफलता का श्रे ले रहे हैं ये सारी योजनाएं कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा स्प्रारम की जारी योजनाएं थी जिनको अलग अलग नाम दे दिया गया जंधन की बात की जंधन का नाम बदला गया लेकिन छोटे छोटे खादेदारों का खाता खुलवाने की शुरुआत कॉंग्रेस पार्टी ने की थी मैं आप से कहना चाता हूं कि ये बात सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं लेकिन ये कुछ का साथ, कुछ का विकास और कुछ का विश्वास इससे जादा नहीं बढ़ पाए क्योंकि ये बड़े नतीजों के बात करते हैं 200 पर 300 पर लेकिन प्रतिशत वोट 40 प्रतिशत से कम आते हैं इसलिए कहां से गया दिया सबका साथ सबका विश्वास विश्वास मानी सवबाती महुदे तब होगा जब इस देश के हर वर्ग हर धर्म के पालन करने वालों लोगों का ये विश्वास अरजद करेंगे इन्होंने डॉक्टर मनमहुन सिंग ची के बारे में एक बिलकुल अस रहे तीन हतियार है पहला अस्त रहे इवीएम दूसरा हतियार है धर्मांदता और तीसरा हतियार है EDIT CBI NIA भारत विश्ट का सबसे बड़ा लोगतंत्र है Mother of Democracy कहा जाता है लेकिन सफल लोगतंत्र के लिए निश्पक्ष माननी चुनाव आयोग आवश्यक है आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि लोगों के मन में एक EVM के बारे में बिश्वास कम होता जा रहा है प्रदर्शन हो रहे हैं 28 पुलिटिकल पार्टीज ने कुछ प्रश चुनाव आयोग के सामने रखे नर्सिमा जी हमारे बैठे हुए इन्होंने खुद में किताब लिख डाली थी मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि क्या चुनाव आयोग का आज व्यवार निश्वक्षता से है क्या 28 राजनेतिक दल्वा ने उनसे मिलने का समय मांगा 6 महिने में माननी चुनाव आयोग को 28 पुलिटिकल पार्टीज से मिलने का समय तक नहीं मिला हम ऐसे चुनाव आयोग पर भरोसा करेंगे मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि एक तरफ जहां उच्चतम नयायले ने अपना सुझाव भेजा कि चुनाव आयोग के सुदस्यों के चैन के लिए माननी मुख्यानाधीश उच्चतम नयायले के उनको भी उसका सद्निती का सदस बनाया जाए लेकिन प्रधान मंत्री जी को रास नहीं आया और उन्होंने यहां से बिल पास करा लिया जब सारे हविपक्ष के संसत सदस्यों को उनको उन्होंने निसकासित कर दिया और क्या किया कि प्रधान मंत्री जी के अलावा प्रधान मंत्री जी द्वारा मनोनीत मंत्री भी उसका दस्यों में दो जब प्रधानवंतरी जी की द्वारा होंगे तो उससे क्या उम्मीद की जाए और यही नहीं है आज ये बात साफ हो गई है कि बी एल के अंदर चार डारेक्टर्स इंडिपेंडेंट डारेक्टर्स की न्युक्ति किनकी हुई है भारती जनता पार्टी के मकसद है वोट डालने का क्या वो उसका निरने हमको मिलता है क्या आज साफ्ट्वेर निरने करता है कि आपको मशीन क्या नतीज़ा देती है हमारी मांग क्या है हमारी मांग यह है कि माननी चुनावा योग को वो साफ्ट्वेर पबलिक डोमेन में लाना चाहिए हमारी क्या म एक वोटर के नाते एक वोटर के नाते अधिकार है कि मैं जिसे वोट चाहूं उसको वोट पड़े कि इस पूरे विश में केवल पांच देश ऐसा है आज है जहां एवियम के माध्यम से चुना हो रहा है उसमें से ऑस्टेलिया में जो सौफ्ट्वेर डाला जाता है वो पॉब्लिक डुमेंड में है मैं पूछना चाहता हूँ आपके माध्यम से प्रधान मंती जी और पूरे मंती मंदल से क्या कारण है कि वो सौफ्ट्वेर बताने में क्यों इतने परेश्ट करते हैं क्या डर है उन लोगों को आज जब मांग उठ रही है जनमानस में चारों तरफ से कि हमें इवियम नहीं हैं आप हमें हमारी बात इतनी से मान लीजिए या तो आप बैलेट पेपर से चुनाव कराईए जो 2018 में कांग्रेस पार्टी ने एसी सी रेजोलिशन में अपना मत रखा था उस पर हम आज भी कायम है और यदि आपको इवियम से इतना ही प्रेम है तो आप हमारे हाथ में व सवापती मौदे मैं आपसे इतना अनुरोद करना चाहता हूँ कि दूसरा हतियार इनका धर्मांदता का है धर्म से इनका कोई नाता नहीं है हिंदुत एक आइडेंटिटी थी सावर करजी ने जिसको नाम दिया था और उन खुनने कहा था इस तक कोई धर्म का लेना देना हैं लेकिन विना धर्म का उपयोग करे राजनीती में भारती जनता पार्टी जनता की बीच में चुनाओं में नहीं जा सकती और यहां तक करनाटक के चुनाओं में नरेंद मोदी जी खुद उन्होंने वहां पर आम सभा में कहा बजवंग बली का नाम लो और कमल के फूल पर बटन दबाओं चुनाओं आयोग माननी सभाबती मौदे मेरी आपतीस बात की है कि अगर थोटी बोटी बात भी अगर कोई और अन्य दल्का कर देता उसको नोटिस मिल जाता लेकिन खुले रूप से नरेंद मोदी जी ने रिप्रेजेंटेशन आप पीपल्स एक्ट का उलंगन किया है अब सेक्शन 123-33-A का लेकिन उस पर चुनाओं आयोग ने संग्यान में क्यों नहीं लिया आज भी पूरे देश में धर्म के नाम पर ये व्यवसाय कर रहे हैं वो राम मंदिर का निर्मान जो की नर्सेमा राव जी ने रामा लेटरस को सौपा था चारव श पांच लोगों का सामा लेटरस बनाया उसके हाथ में क्यों नहीं दिया विष्छिंदू परिशत के हाथ में और विष्छिंदू परिशत के हाथ में जयकर निर्मोही अखळा जो फूरे तरीके से सदेखें आ आ बैस देए को पाँच मिनिट बाइब कर दया देखेंगे आपके लिए आपको ऊपोजीशन का का समय हमारे इसमय नहीं से सुबया है क्योंकि वो उनका अधिकार है अभी जो नियमत है उसी कुमसार चलेंगे प्रीज आपको पूर्ट करें मैं आप से कहना चाहरा था कि पीपल्स एपूर्टिशन भाशन में कहा कि मेरी मोधी गारंटी ये महराश के नेता उन पर सत्तर हजार करों का गोटाला है उनको मैं जेल भेजूगा लेकिन तीन दिन बाद क्या हुआ सहबति मोधे जेल भेजने के बजाए उनको मुख्यमत्य बना दिया गया देवें फंडविस कहते थे दादा चक्क पीस्जिंग पीस्जिंग आज दादा जेल में नहीं महराश के मंत्रा लेब में बैटकर बोधी जी गारंटी कर पीसिंग पीसिंग कर रहे है व्याप से कहना चाहता हम की पूरी तरह से भारती जंता पार्टी एंटी पूर है। शुरू से रही है, कोई नई बात रही है। पूरे कॉर्परेट्स के पक्षमेहिन का पूरी रही है और इसलिए कि हमारे जो डारेक्टर परिंसिपिल में असमानता दूर करने का झाल था, उससे अलग अमीर और गरीब का असमानता बती दूरी चलिए आ रह वो लोग हैं, उनको जेल भेजा गिया, I'll take two minutes more, sir, two minutes, please, two minutes, sir, two minutes, sir, I have spoken to chairman, sir, I have spoken to chairman, sir, I have spoken to chairman, sir, please, I'll take two minutes, only two minutes, please, please conclude, only two minutes, I'm concluding, sir, अगर पूरे देश में, एक्टिवेस्ट, जनलिस्ट, इनको पराद लगाकर बेल नहीं दिया गया, क्या भीमा कोड़े गाउं के हो, C.N.R.C. के हो, J.N.U. की, इनके सब के खिलाफ कारवाई की, मैं आप से एकी बात कहना चाहता हूँ, इस देश, N.D.A. का एलाइंस एलाइंस प्राड़ाएंस. खादम करें लिखीति, फ tooling पारे फेस्ता बाते नहिम्ना ने लिखीती, व स्थे इनके के हम लिखेति, मुझा कोडनिस्त, के सकतरत बलिगर. ःवस्तज कोड़नमा क।रते हैं स्ब्दीर्श स्वार्वाव्स्त, का सब्दिट एलाइंस बीएस